रूसी सेना के युक्रेन पर आक्मन करने के बाद युक्रेन के नागरिक ही नहीं बल्कि वहां रह रहे है विदेशी नागरिक भी अपनी जान बचाने के लिए दूसरे देशों में शरल ले रही हैं। इन विदेशी नागरिकों में भारती छात्र भी है जिने पोलेंड की ओर से सरहानी मदद उपलब्द करवाई जा रही है। पोलेंड के बॉर्डर पर पोलेंड के नागरिकों, शासन और वहां रह रहे सिक्ख समुदाय के लोगों द्वारा हर संभव कोशिच कर वहां पहुँच रहे भारतियों की मदद की जा रही है। पोलेंड और भारत का आपस में क्या रिष्टा है? आखिर क्यों पोलेंड भारतियों के लिए जान छड़कने को तियार है? आखिर क्यों भारत के एक राजा के नाम पर पोलेंड में कई सड़के, गलिया, कई योजनाए और कई चौक समर्पित है। आईए चलते हैं इतिहास के पल्लों में बात दूसरे विश्वयुद्ध की है जब 1949 में रूसी सेना और जर्मनी ने मिलकर पोलेंड पर कबजा कर लिया था जो हालात आज युक्रेन में हैं ऐसे ही हालात दूसरे विश्वयुद्ध में पोलेंड भी देख चुका है उस युद्ध में पोलेंड की हजारों सैनिक मारे गए लोग बेघर हो गए उनके बच्चे अनाथ हो गए महिलाएं अपने इच्चत बचाने के लिए यहां वहां छुपने की जगह तलाशने लगी 1941 तक ये बेघर और अनाथ होए लोग पोलेंड के शिवरों में छुपते रहे लेकिन बरबरता धुकी नहीं रूसी सेना ने उन शिवरों से पोलेंड के इन लोगों को मार मार कर भगाना शुरू कर लिया 600 से ज्यादा बच्चे और 500 शरणारती महिलाओं से भरा जहाज इरान के बंदरगहा पहुँचा लेकिन वहां उन्हें शरण की अनुमती नहीं मिले इसके बाद जितने भी देश रास्ते में आए किसी ने भी उन धक्का दिये हुए लोगों को शरण नहीं दी अंत में वो जहाज भटकते हुए भारत के गुजराथ जामनगर के तट पर पहुँचा कई दिनों के बुखे प्यासे बच्चे और महिलाएं दम तोडने जैसी हालात में थे जामनगर के राजा दिगविचे सिंग जाडेजा को जब पता चला तो नहीं तुरंत जहाज के सभी लोगों को अपने यहां शरण दी उसवक भारत खुद अंग्रेजों का गुलाम था और अंग्रेज नहीं चाहते थे कि पोलेंड निवासी यहां भारत में रहे राजा दिगविचे सिंग ने अंग्रेजों से लड़कर इन बच्चों और महिलाओं को शरण दी यहां राजा दिगविचे सिंग ने महिलाओं को रहने के लिए घर मुहिया करवाई उनके बच्चों को अच्छी सिक्षा दी और आर्मी ट्रेनिंग दिलवाई इन सभी के लिए राजा दिगविचे सिंग ने जामनगर से 25 किलोमेटर दूर बलाचड़ी काउं में हर व्यवस्था उपलब्द करवाई राजा दिगविचे सिंग ने पोलेंड से जान बचाने भारत आई पोलेंड की नई पौद को सीज कर इस काविल बनाया कि वो अपना छीना हुआ सब कुछ दोबारा हासिल कर सके एक पिता की तरह सहारा दिया प्यार दिया और अपने हक के लिए लड़ना सिखाया उस वक्त ब्रिटिश वार कैबिनेट की बैठक हुई अंग्रेजों ने इन सभी को रखने पर आपत्ती जताई लेकिन अकेली राजा दिगविचे सिंग ने इन महिलाओं और बच्चों के लिए अपना समर्थन दिया बैठक में केवल दिगविचे सिंग ही इनके समर्थन में थे और उनकी दलीलों के आगे ब्रिटिश कैबिनेट को मनजूरी देनी पड़ी इसके बाद पोलेंड से और जथे आए जिने मिलाकर बच्चों की कुल संक्या एक हजार तक हो गई राजा दिगविचे सिंग ने बच्चों के सर पर हात रख उन्हें यकीन दिलाया कि वो सुरक्षित हैं और उनके सर पर एक पिता का साया है पोलेंड से इन बच्चों के लिए फुटबॉल कोच भी मंगवाया गया ताकि बच्चे अपने देश की जड़ों से जुड़े रहे बच्चों के लिए दिगविचे सिंग ने लाइब्रेरी बनवाई जिसमें पॉलिश किताबे रखी गई ताकि बच्चों को पोलेंड के बारे में जानकारी मिल सके राजा दिग्विजे सिंग ने इन सभी शरणार्थियों के लिए पोलिश तिहारों की भी विवस्ता सुनिश्चित करवाई और उनके हर तिहार को धूम धाम से मनाया जाने लगा ये सभी खर्च राजा दिग्विजे सिंग ने उठाया उन्होंने एक फूटी कौडी भी पोलेंड से नहीं ली 1945 में जब विश्वयुद्ध खत्म होने को हुआ तब पोलेंड को सोवियत यूनियन में मिला लिया गया 1946 में पोलेंड की सरकार ने भारत में रह रहे इन शरणार्थियों को वापस बुलाने के लिए राजा दिग्विजे सिंग से संपर्क किया राजा ने कहा कि ये सब आपकी ही अमानत हैं जब चाहे आपने जा सकते हैं शर्राथियों के पोलेंड वापस पहुचने पर पोलेंड सरकार भी हैरान थी कि उन्हें भारत में इतनी अच्छी सिक्षा और ट्रेनिंग दी गई कई बच्चों ने पोलेंड में आर्मी जॉइन कर ली और देश की सेवा की 43 वर्ष बाद पोलेंड सोवियत यूनियन से अलग हो गया अजाद पोलेंड भारत के राजा दिगविजे सिंग के एसानों को नहीं भूला और अजाद पोलेंड की सरकार ने राजधानी वॉर्षा के एक चौक का नाम दिगविजे सिंग के नाम पर रग दिया राजा दिग्विजे सिंग का निधन 1966 में हुआ, उनके निधन के बाद भी उनके सम्मान में पोलेंड में कई सडके, गलियां और कई पार्क बनाये गए 2013 में राजधानी वर्षा में एक और चौक राजा दिग्विजे सिंग के नाम पर गुड महराजा स्क्वायर बनाया गया इतना ही नहीं, राजधा दिग्विजे सिंग को पोलेंड के सबसे लोग प्रिये, बेडनार्सका हाइ स्कूल के मानत सनरक्षप की उपाधी से भी नवाजा गया और पोलेंड ने राजधा दिग्विजे सिंग को अपने सर्वच नागरिक समान कमांडर्स क्रॉस ओफ द ओर्डर ओफ मैरिट से भी समानित किया राजध दिग्विजे सिंग की शरण में जो बच्चे पड़े लिखे थे, उनी में से एक बच्चा बार में पोलेंड का प्रधान मंत्री भी बना अब हर साल पोलेंड के उन शरणार्थियों के वन्शस भारत जाम नगर आते हैं और अपने पूरवजों को याद करते हैं हर साल पोलेंड में राजध दिग्विजे सिंग के नाम पर पोलेंड अकबारों में जाम सहप के नाम से आर्टिकल पप्रिश होते हैं पोलेंड में राजा दिगविचे सिंग को भगवान का दर्जा दिया गया है उनके लिए कोई भी किसी तरह का अपशब्द नहीं कह सकता अगर कोई राजा दिगविचे सिंग की शान के खिलाब एक लवज भी निकाल दे तो उसे कठोर सजा मिलती है भारत और पोलेंड का आपसी रिष्टा आज भी इतिहास के पन्नों में दर्ज है पोलेंड आज भी भार्ती राजा द्वारा किये गए उपकार को नहीं भूला और किर्तगीता प्रकट करने का कोई भी मौगा नहीं छोड़ता